हलो एंड वेलकम टू दे शेपर्स एडूकेशन चैनल चलिए आज हम पढ़ेंगे स्टैस्टिकल क्वालिटी कर्ट्रों आज आते हैं हम लोग इस पर्टिकलर चैप्टर के उपर तो हम सीखेंगे आज स्टैस्टिकल क्वालिटी जैसे मैंने आपको बताया यह चैप्टर जो बीकॉम, बीबीए और प्रोफेशनल स्टेडिस वाले बच्चों का आता है इस चैप्टर में पर्टिकुलर्ली हमें प्रोडक्शन प्रोसेस और उसकी क्वालिटी डिपेरिएशन के बारे बात है चले समझते सबसे पहले इस चैप्टर का नाम है जिसे आपने देखा स्ट कस्टूमर प्रिफर करता है जो कस्टूमर की चॉइस तो अगर कोई मैनुफेक्शर कोई चीज बना रहा है और कस्टूमर उसे पसंद करता है उसके कोई एसपेक्ट पसंद करता है तो उस चीज को माना जाता है कि वो उस प्रोड़क्ट की क्वालिटी यानि क्वालिटी अ से हम quality कहते हैं ठीक है यहां तक हमें clear हुआ चलिए अब हमने समझ लया कि quality क्या होती है पर अब हमें समझना है कि quality को maintain कैसे करा जा एक producer को quality maintain करने चाहिए जिससे customer उसके product बार बार खरीदे तो basically quality maintain करने के लिए हमें यह पता होना चाहिए कि किस किस चीजों को customer पसंद करता है और उस चीज में variation नहीं आने चाहिए यह बदलाव नहीं आने चाहिए तो basically हमें यह समझना है कि अगर quality के अंदर कुछ बदलाव है कुछ variation है उसे find out करो और उस variation को product में से हटा दो जिससे हमारी product की quality हमेशा एक जिसी बने ठीक है तो basically हमने word जो समझा अभी उससे कहते है हम हम लोग variation कितने type के होता है सबसे पहले हमें समझना है कि जो variation होते है quality में वो दो वज़ा से हो सकते हैं एक पहले और आसान वज़ा है जो है जिसे कहते हैं हम लोग due to chance causes यानि variation तो हो रहा है product की quality वो बदल तो रहा है पर वो एक ऐसे factor की वज़़ा से हो रहा है जिससे हम जानती है हम उससे कहते हैं chance chance कुछ भी हो सकती है यानि अगर variation बहुत ही कम हो बहुत ही minor सा variation और product के अदर तो हम उसे कहेंगे variation due to chance causes अब से बहले समझते हैं क्या हो सकता है हम आरे पास example है यह एक pen है मालत है हम इस pen की कुछ particular length होगी अगर इसकी length vary करती है यानि अगर वो बनाते वे इस pen कभी छोटा बन जाता है पर वो कुछ millimeter की यानि 0.01 0.02 mm जितना variation आता है तो customer को पता भी नहीं चलेगा और हमारा product basically market बिखेगा पर इसमें कोई बहुत बढ़ा अंतर आ जाता है याना half an inch या एक inch से जादा इसमें छोटा या बढ़ा हो जाता है pen तो variation के बारे में customer को पता सब तो variation in chance conscious का मत ट्राइचि के अंदर तो उसे हम कहते हैं variation due to chance causes तो जो second topic है second variation हो सकता है variation due to assignable causes यह ऐसा variation है जो हम assign कर सकते हैं यानि इस तरीके के variation को हम किसी से belong कर सकते हम कह सकते हैं कि in particular चीजों की गल्ती की वज़ह से इन पर्टिकलर चीजों की change की वज़ह से variation आया ठीके तो देखते है वो क्या-क्या हो सकता है सबसे पहला हमें इसमें बता रखा है raw material ठीक है यानि अगर हम किसी production process को कर रहे हैं कोई product बना रहे हैं तो उसमें एक कच्छा माल यानि raw material लगता है अगर raw material की quality में बदलावा जाएगा उसकी weight में उसकी size में उसकी color में बदलावाएगा change आएगा तो हमारे finished product के अंदर भी change आजा इस वज़ा से हम ऐसा कह सकते हैं कि यह जो variation है वो किसी raw material की वज़ा से भी हुआ है यानि raw material की quality अलगाई तो हमारी product की quality बन बदलावी तो एक वज़ा हमें बदा चल गई इसे हम assign कर सकते हैं दूसरा है machines एक production process के अंदर काफी सारी अलग- कि उनके काम करने का तरीका एक जसा है उसे खरिदा भी हमने सेम समय पता है पर समय के सास्ता उनकी quality जो वो product बना के दे रही है जो finished product हमें बना के दे रही है उसमें कभी-कभी change आ जाता है और जब इस particular machine की वज़ा से जाता है हम जब sample निकालते कि भी इस machine से ये sample आया दूस से कहेंगे के vay variation dube to machine तीसरा जो है operator यानि operator को उता है heya operator वह इंसान होता जो machine को चलाता है वह employee यानि operator अगर machine को चलाता है और उसने कभी जाली आलग- instructor TIMING के एकूसार से किसी बॉल को बंद करना है कि चीचिन sales DO baik को beginning वेरियशन असकते हैं तो यह कह सकते हैंँं हम लोग कि वेरियेशन ड्यूटो operator vivo induces शॉटि ओध्य रयूण प्रोडेक्षिन प्र Souzen दिन में बीच्थ चलती लग जदा एक्टिव होते हैं जदा अवेक होते हैं जदा अवेरो तो वो लोग ज़्यादा ध्यान से बनाते होगी चिजों में quality अच्छी आती होगी रात के समय इनसान जो इतना जागा वह नहीं रहता इसलें variation आ सकते हैं, रात के समय शायद production की अंदर बदलाव आ सकते हैं, तो हम ऐसा किसकते हैं कि time basis पर अगर variation आए तो उसको बुलेंगे कि variation due to assignable causes और वो भी वजा क्या थी time, यानि अलग-अलग shift की अलग-अलग quality आए, तो हमने एक theory part इस particular chapter का खत्म कर दिया, almost 2-4 और point है, जो हम पढ़ते-पढ़ते आगे समझ लेंगे, अब हमें समझना है कि इस particular variation को जो हमने पढ़े आज चार variation, raw material, machine, operator और time ये variation है, इन variation को कैसे पहचाने और इसे कैसे production process से निकाले, ये हमें अब इस particular chapter में ढूणना है और जो बेन मकसद इस particular chapter का जो तुम्हें करना है, ये ही तो सीखने के लिए वीडियो देख रहे हो, तो जैसा मैंने आप तो बताया कि अगर variation को हमें हटाना है, तो हमें कुछ measures लेने पड़ेंगे, कुछ तरीके निकालेंगे, इन तरीकों को कहते हैं हम लोग measures of intendant, या method of quality control, ये method में हम आज दो particular सीखनों के बारे में समझेंगे, एक सीखेंगे हम लोग s-bar chart génér llam name E bar chart के बारे में, और दूसरा हम लोग सीखेंगे r chart Напр chart मेंों, did the chart जो बताता है mean के बारे में और र chart양 urge convince understand과, can ऐ औरा मैं limits निकालेंगे, standards निकालेंगे और उसके अंदर अगर production आता है तो वो under control है, उसके भाहर आता है तो out of control, पर सबसे पहले यह समझना है कि यह limits कौन सी है, यह level कौन से है, उसको पता लगाना सीखना आपी पड़ेगा, सबसे पहले आजाते हैं हमारे पास इस formula के अंदर जो कि यह x-bar chart, x-bar chart का formula है, जिससे आपको मैंने बताया, कि इसे x-bar chart यह तो x-bar यानि sigma x-bar upon m, यह इसका particular formula है, यानि सब mean का total और divide by number of sample जितने हमने उठाए है, production process के अंदर, प्लस अब यह तो इसकी central limit निकल गई, अब हमें सुझना है कि अपर limit क्या है और lower limit क्या है, यानि जाद से यादा कितना हो सकता है और कम से कम कितना हो सकता है, ठीक है, इसके लिए हमें निकालना है upper control limit इस तरीके से लिखेंगे देखें, अपर control limit का formula का फिया सर, x-bar chart से relate करता हो, इस तरीके से लिखेंगे, x-bar जो हमारे पास किस से उपर वाला answer आया है, यह चीज़, उसका इस्तमाल करते वे उसमें हम प्लस कर देंगे एक constant value जो है a to r बाद, अब यह constant value क्या होती है, वो हमेरे sum में दे रखी होगी, जो हम sum solve करेंगे आगे वाले illustration के अंदर, उसमें मैं आपको detail में बता दूँँआ, अब आजाते हैं हम लोग, दूसरा है इसकी lower control limit, अब यह lower control limit जो है, वो बताती है के minimum तो minimum इतना हो सकती है, quality उससे काम होगी तो आउट of control होगी, तो lower control limit हमें find करनी है, बहुत ही आसान formula है, आपको लिखना है x bar, जो कि हमारे पास control limit आई, जो हमने पहले find करी, उसमें से minus कर देना यह value a to r bar, यानि upper control limit के लिए x bar plus a to r bar, lower control limit के लिए x bar minus a to r bar, easy, चलिए, अब आजाते हैं हमारे दूसरा, जो कि है chart of range, 8 chart इसको करें, यह भी हमें इसके साथ में निकालना है, दूनों के study साथ को होती है, x bar chart और 8 chart साथ में बता है, इसलिए हमें दोनों find करना है, data कितना vary करता, कितना range करता, वो range है, तो r chart मैंने बताया कि इसमें range के बारे में आएगा, ठीक है, तो range का हमें sum निकालना है, यानि r bar निकालना है, अगर हमें, तो हमें क्या करना पड़ेगा, sigma r bar upon m, यह इसकी control limit आजाएगी, अब इसमें भी upper control limit और lower control limit आएगी, इसको भी बहुत easy ली निकालेंगे हम लोग, upper control limit को जैसे मने बताया, उसको बोल सकते हैं, अब लोग, ucl, u, c, or l, upper control limit, तो उसका formula क्या होगा, बहुत easy है, उसमें हमें लिखना है, d4, एक value हैगी, वो हम find out करेंगे, और उसको हम r bar से multiply कर देंगे, तो आपके पास आजएगी, upper control limit, lower control limit इसको lcl बोल सकते हैं, उसे निकालने के लिए हमें क्या करना है, d3, r bar करना है, ठीक है, अब इसका illustration हम solve करेंगे, जिससे हमें यह सब सीजे फटाफट समझना आ जाए, कि यह m क्या है, r क्या है, d3, d4, a2 क्या है, तो पता होना चाहिए, चलिए, आजाते हम उस particular illustration, ठीक है तो अब हम आ गए हैं, इसकी particular illustration के उपकर, जिससे हम सीखेंगे कि इसे implement कैसे करा आता है, formula का use किसे करा आता है, तो formula का use करना हमें, तो उसके लिए पहले देखना पड़ेगा data क्या दे रखा, हमें data दे रखा है कि हमने करीबन 10 sample निकाले, ठीक है, कितने sample निकाले है, around 10 sample न जो sample उसको x1, x2, x3, x4 इस तरीके से हमें बता रखा है, और इन sample की मतलब से अब हमें पता लगाना है कि यह production under control चल रहा है, या out of control चल रहा है, यह हमें इस particular question में find out करना है, चलिए देखते हैं कैसे find out करेंगे, सबसे पहले हम लोग देखेंगे, कि इस particular question के अंदर, कुछ values हमें पहले पता लगाने पड़ीगी, सबसे पहले कितने sample है, वो पता लगाना है पड़ी, तो sample जो है, वो हमारे पास कितने है, 10, तो 10 sample है, तो उसे बोलेंगे हम लोग M, ठीके, 10 sample है, total sample है, 10, तो M हो गया हमारा 10, दूसरी एक value आती है, हर बार कितने sample लिए, तो हर बार आपने कितने sample लिए, 4, x1, x2, x3, x4, 4 sample लिए, इसलिए हम बोलेंगे, इसमें एक value है, जिसको बोलेंगे N, तो N हो जाएगा 4, अभी जो N है ना, इसकी मदा से हम लोग A2, D3 और D4, क्या मनें बताया, A2, D3 और D4, इनकी value N की मदा से हमें, ठीके, चलिए, अब आजाते है इसको sort out करने के लिए, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इन सब data का sum निकालना पड़ेगा, जो हमने यह value बता रखी, जो है sigma x, sigma x निकालेंगे, या नहीं इनको add करते जाएगे, चलिए, इसकी value लिटते जाते है, फटा-फट, अब यह होगा, past forward, ठीक है, तो हमने क्या करा, सब values को plus कर लिया, या यह x1, x2, x3, x4 को add कर दिया, तो हमारे पास यह values आ गई, अब हमें इनका average निकालना है, क्या निकालना है, average, उस particular level पर, यानि क्या करेंगे, इसके, x1, x2, x3, x4, यानि 70, 80, 72, और 78, इनको plus करा, तो हमारे पास आया, 378, 378 है, और यह कितनों को plus करा, 4 को, तो divide by 4, हम यहाँ पर लिख देंगे, यानि x-bar की जो field है, वहाँ पर हम लिखेंगे, इसको divide by 4, जो की है, 75.6, ऐसे करके second data का निकालेंगे, second data का total है, 375, उस इसे हिसाब से हम आगे भी करते जाएंगे, चलो, देखते हैं, और लास्ट हो गया, 71.6, तो यानि हमने क्या करा, उन 4 data का average निकाल दिया, अब उसका हम sum कर देंगे, क्योंकि हमें इस particular formula के लिए, इनका sum निकालना पड़ेगा, x-bar का sum, यानि हम ब्लस करेंगे, 75, 76, यह जो x-bar की mean की value से add कर देंगे, तो हमारा तो टोटल आएगा, वो आएगा करीबन, इसने प्लस करेंगे, एलकुलेटर में तो आएगा, 758.4, ठीक है, तो इसका यह total आजाए, फर्दर हमें निकालना है range, अब range, चली, range निकालना काफी आसान, range कैसे निकालेंगे हम लोग, जो ह से highest है, उसे हमें minus करना है, तो हमें हर एक particular field की range मिल जाएगी, चली, रेखते हैं, सबसे पहले, सबसे चोटा नमबर है, 80, सबसे बड़ा नमबर है, बाकी तो छोटी हैं, सबसे बीच मा जाते हैं, तो सबसे बड़ा नमबर हुआ 80, सबसे चोटा नमबर हुआ 70, इनका जो से हमें minus करना, तो आगे हमारे पास range 6, इस तरीके से हम सब range find करते जाएंगे, चलिए, अब इन सब range को हम क्या करेंगे, add कर देंगे, चली, add कर देंगे, इनको add करा तो around आगे हमारे पास 66, ठीक है, तो यानि हमारे पास basically, दो value आ गई है, sigma x bar, जो है 758.4, और हमारे पास sigma r जो आगे 66, इन दोनों चीजों की मदद से अब हम formula को put करेंगे, x bar chart और r chart की हम लोग limits निकालेंगे, और फिर हम उसे का chart बराएंगे, चलिए, तो हमारे पास यो values है, उसे याद रखना, हमारे पास यो upper corner को हमें देखने को मिल जाएगी, चलिए, तो अब हम formula लेखते है, formula का control limit, cl, ठीक है, central line, central limit, जो आती है, x bar, sigma x bar upon m, ठीक है, हमारे पास sigma x bar, मैंने आपको निकाल के बता है, यहाँ पर value दिऊ हुई है, यह क्या है, 7558.4, और sample m, जो है ना, total m, जो है हमारा sample number, कितने है, 10, तो यहाँ 10, यानि हम दोनों को divide कर देंगे, basically, यहाँ लिखेंगे, हम लोग, 758.4 divided by 10, तो हमारे पास आसानी से आ जाएगी value, जो कि होगी 75.84, यह हमारी cl अब आ जाता है, हमारे पास ucl, अपर control limit, अपर control limit का formula हमारे पास याद है, आपको बताया है, x bar plus a to r bar, अब बंगा क्या हो गया, आर बार चाहिए हुई है, तो यानि हमें पहले क्या निकालना पड़ेगा, आर भार भी निकालना पड़ेगा, चलिए, अब हम दोनों के formula लिख देते हैं, फिर find out, सबसे पहले ucl का formula लिखा, lcl का formula लिख देते हैं, x bar minus a to r bar, यह formula इतने easy के आपको एक बार में याद हो जा आर चाहिए है, आर चाहिए है, तो आर चाहिए है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग 66, एम हमें पता ही है, 10 जो हमने इस्तमाल करना था, number of sample, यानि टोटल हमारे पास आगया 6.6, ठीक है, यानि आर बार की value किती है, 6.6, चलिए, अब हमारे पास इतनी value आ गई, r बार आ गया, अब यहाँ से हम लोग निकाल देते हैं, हमारी UCL, LCL, x-bar chart के और UCL, LCL, r-bar chart, चलिए, लिखते हैं, ठीक है, 75.84, यह हमारे पास दिया हुए, अब मैंने आपको बताया था कि 82 के value हमें n से मिलेगी, किस से मिलेगी, n देखें, हमारे पास जो sum है, उसके starting में हमारे पास n जो दिया है, वो कितना है, 4, ठीक है, n कितना है, 4, कैसे निकाला था, sample number 1, 2, 3, 4, chart sample हो है हर बार, तो n आगया 4, अब n 4 है, तो A2 की value क्या होगी, वो एक particular sum में आपको दे रखी होगी, नहीं दे रखी है, तो आपको statistical quality control की table में देखना पड़ेगा, इसकी table इंटरनेट पे भी available है, और आपकी book की last view दिया होगा, अगर आप इसी particular topic को पढ़ रहे हैं, तो, तो मैंने book में देखा, तो n 4 के सामनी, टू की value है, 0.577, यानि value किती है, 0.577, यह हमारी किसकी value हो गई, टू की value होगी, इसके साथ हमे क्या multiply करना था, तो इसके साथ हमें multiply करना था, 0.6, जब इसे further multiply करेंगे, तो इसका जो answer आएगा, वो आएगा हमारे पास around, 79.648, ठीक है, तो around इसकी इतनी value हाजेगी, 79.648, UCL आ गया, LCL find करते है, LCL के लिए क्या करना है, यह सहीं ही लिखना है, 75.84, इसमें हमें minus करना है A2 की value, 0.577, जो हमने निकाली, R bar की value जो हमारे पास है, 6.6, ठीक है, इसे हम multiply करेंगे, sort out करेंगे, तो हमारे पास जो value आईगी, minus करके, LCL की value, वो आईगी, 72.032, ठीक है, तो हमारे पास क्या मिल गया, UCL मिल गया, LCL मिल गया, X bar chart, अब हमें R bar chart का निकालना है, R bar chart का formula हमें या दिये, R bar chart का जो formula है, वो होता है, basically, R bar is equal to sigma R upon M, जो हमने निकाला 6.6, इसका UCL यानि जो upper control limit होगी, वो होगी, D4 R bar, और LCL जो होगी, वो होगी, D3 R bar, ठीक है, अब D3, D4 की value ऐसे ही निकले कि, जैसे हमने यानि N की मतलब से, अब जब N 4 होता है, तो D4 की value क्या होती है, तो D4 की तब value होती है, around 2.12, और इसकी value पता ही, R bar के 6.6, तो हम इसे sort out करेंगे, तो हमारे पास मिलेगा 13.19 है, और LCL के लिए क्या करेंगे, LCL की लिए D3 की value निकलेंगे, D3 की value 0 होती है, जब N होता है 4, तो D3 की value होती है 0, तो 0 into 6.6, कोई मतलब नहीं है, 0 ही आने वाला है, तो हमने सारी की सारी values, find out कर ली है, X bar chart की, R chart की, क्या क्या value find out करी, देखते चला, हमने find करी है values, X bar chart और R chart की, X bar chart में find कर दिया है, LCL पहले find कर रहा है, control limit, उसकी upper control limit, UCL, lower control limit यह find कर ली है, उसके बाद हमने R chart find करा था, जिसमें हमने उसकी find कर ली है, control limit, upper control limit और lower control, अब इन सारी values की मदद से हमें chart बनाना, तो मैंने आप लोगों के लिए, बहुत ही जल्दी से यह chart एक बना दिया है, यह chart जो है, इसमें सब limits हमें बताई, तो हम हमारे पास जो value है, हमें वो plot करनी है, UCL की value जो हमारे पास हो किती है, 79.64 है, वो हमने यह plot कर दी, यहां पे आ रहा हूं, UCL की line आपको दिख रही है, CL की value पे वैसे plot कर दी, LCL की value थी हमारे पास में, यहां पर 72.032, वो around 72 हो गया, मतलब हमें वो 72 के plot, यह value plot करने के अब हमें क्या करना है, points इसमें डालते जाना है, यानि जो sample का कितनी value थी, 75.6, यहां पर आता है, यहां पर आता है, 75.6, यहां बन के सामने इसको डाल देंगे, यह plot कर दी हमने 75.6, फिर आया 75, यह plot कर देंगे, 75 आएगा around, यहां पर, अब आता है, दूसरे अलग-अलग value इसको डाल देंगे, 76.6, यह कहां आता है, भी, थर्ड के सामने, 76.6, यहां पर आगा, फिर आगे हमारे पास 74.8, 74.8 यहां पर आएगा, फोर्थ के सामने, फोर्थ सेंपल है, तो यहां पर आ जागा, फिर आगे हमारे पास value, 76, एक्जैट 76 आगे, यह sample number कौन सा हुआ 66 value, ऐसा करके हम लोग plot करते जाएंगे, 76, 77, ठीक है, अब आगे हमारे पास 6 की value, 77.6, 77.6 जो है, वो यह वाली value हम plot कर रहे हैं, यहां आ गई वो, 76, अगली value आ गई वापिस, 8, यहां पर, फिर आ गई हमारे पास 8 value है, 80.2, 80.2 आ गया, बहुत उपर आ गया, 80.2 आ गया, around यहां, और यहां पर आ जाएगा अगला 75, 75 है, यहां पर, और है, 10 वाली की value है, लास्ट वाली है, 71.6, तो इसको यहां पर plot कर देंगे, 71.6, अब क्या करेंगे, इनके लिए हम सीधी line में draw कर देंगे, इनको connect कर देंगे, तो यहां पर हम इसको सीधी line से draw कर देंगे, यह पांचवा था, पांचवा, इस तरीके से इसको connect कर देंगे, ठीक है, तो हमने देखें, यह around 10 के 10 point हमने क्या कर दिये, connect कर दी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, दसांबर, ठीक है, 10 point हमने current कर दिये, हमने उसका एक chart बना दिया, अब हमें क्या करना है, 8 chart के लिए, जो हमारे पास question में find करी वी range थी, उसे हम लिखेंगे, देखें, यहां पर मैंने आपके लिए लिख दिये, side में, पहला जो data है, उसका है, 10, UCL, LCL की value जैसे हमने x-bar chart हो find करी, उसके नीचे हमने find करी थी, यहां पर, यानि, UCL की value हो around 14, 13.99, LCL की value हो 0, और CL की value 6.6, वो हम यहां पर, ड्रॉ कर दिये, already मैंने आप लोगों के लिए 14, UCL, CL हो गई 6.6, और उसके बाद आ गई हमारे पास LCL, जो की 0 ही है, अब हम पहला point plot करेंगे, जो की हाया है 10, तो 10 के उपर करेंगे, चलो 10 है आ गया, यहां पर पहला plot करेंगे, 10 पे, दूसरा है, जो है, वो है 6, 6 आएगा second वाला, चलो, उसके बाद आया, थर्ड, थर्ड जो है, वो है 5, थर्ड में है 5, तो यहां पर आजागा नीचे थोड़ा, फोर्थ में भी सेम 5 ही है, फिफ्ट में आ गया है, हमारे पास में 7, तो 7 आ गया इस लाइन के रहा हूं, ठीके, उसके बाद आ जाएगा 6, 6 पॉइंट भी क और 10 वाले की है 3, ठीक है, इसे भी हम जॉइन कर लेंगे, यह तो मैं हाथ से ड्रॉ करना हूं, आप लोगों को स्केल से ड्रॉ कर देनी चाहिए, अब हमारे पास जो डेटा आया, चार्ट आया, उसको अब देखना है, उसका कन्क्लूजन बताना है, देखें, हमारे पास ज आपके वो मार्क्स नहीं मिल पाएंगे आपको, अगर आप कन्क्लूजन लिखते हो, तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे इस परटिकलर आज से, तो सबसे पहले हम लोग लेख लेते हैं, कि हमारे पास यहाँ पर डेटा दिया हुआ है, एक सबसे पास यहाँ पर डेटा दि आपका जो प्रोसेस है, वो आउट आफ कन्ट्रोल हो गई, यानि आपका जो प्रोसेस है, वो आउट आफ कन्ट्रोल हो गई, कैसे हो गई, क्योंकि एक पॉइंट यूसील के उपर से ले गया, एक पॉइंट यूसील के नीचे ले गया, यानि यह प्रोसेस हो गई, आउट में आ रहे हैं इन बीडवी नहीं आ रहे हैं यह पॉइंट भाहर है यानि यह भी आउट आफ कंट्रोल है अगर हम साइस ते इसका कंक्लूजन लिखे तो हमें कंक्लूजन में लिखना पड़ेगा कि प्रोसेस इस आउट आफ कंट्रोल as per averages यानि according to average यानि एक्स बार के चार्ट के निसाब से प्रोसेस आउट आफ कंट्रोल है क्योंकि वो कि उसमें UCL और LCL से कुछ पॉइंट बाहर आ रहे हैं और प्रोसेस आउट चार्ट में भी आउट आफ कंट्रोल है क्योंकि कुछ पॉइंट जो है वो UCL के उपर आ रहे हैं जैसे हमने देखा पॉइंट नमबर तो इतना आपको कंक्लूजन लिख देना है और आपके फुल मास आ जाएंगे इस पर्टिकुलर यानि आप लोगों को जो क्वेश्टन सौल करना है पहले को क्या करना है यह आपको बनाना है यह यह व बना देनी है टेबल में से अरण बार के वेटाले हैं उसके बाद में हमारे पास X जार्ट ऐर आड चार्ट की जो पर्टिकुलर values धुणनी हमें UCL, LCL, CL फिर UCL, LCL, CL दोनों के लिए X bar chart और R chart के लिए वो find करी जिसे हमने find करी यानि आपको बनानी है table फिर values धुणनी है फिर बनाना है chart और chart से फिर conclusion निकाते हैं अगर आप ऐसा करेंगे तो यह करेंगे छे से 8 marks का समझों इसमें आपको full marks मिले hopefully आपको इस chapter समझ मा आ गया होगा इस chapter में बस इतना ही है इस से जादा और कोई study आती नहीं है इस particular chapter में अभी हमने सीखा वो है variable के बारे में यह variable chart थे X chart और R bar chart अब हमें next part में आपको बताऊंगा जो है attribute यानि जो quality attributes है P chart, NP chart, C chart यह कैसे बनता है वो next particular वीडियो में हम देखेंगे ठीक है बाई बाई